हेलो गाइज विलकम बैक टू माई चैनल उमीद है आप लोग अच्छे से और खेरियर से होंगे आज हम एक बार फिर लेके आए हैं गाओं की शादी का वीडियो जो की जौनपुर डिस्ट्रिक में है तो आप लोग लास तक बने रहेगा और पूरी वीडियो लास तक जरूर देखिएगा और अक्टूबर और नॉमबर का पूरा महीना शादी के लिए बेश्ट होता है इसलिए इस महीने बहुत ही सादिया होती है करकि ये पूरा महीना ठंड होता है मतलब हलका सा ठंड होता है तो मौसम बहुत प्यारा होता है इसलिए इस महीने बहुत ही शादिया होती है तो उसमें से एक शादिय हम आज दिखाने वाले है देखो ये पूरा टेंट लगाया गया है महमानों के बैठने के लिए पूरा अच्छे से डिकोर किया गया है लाइट लगाई गयी है सामने सब चेर्स लगी है सोफे भी लगे हुए है जहांपर महमान आके अराम से बैठेंगे और बैक साइड पे खाने का इंतजाम है जहांपर बैठके टेबल ओबल लगी है खाने के लिए यह देखो बैलून्स लगे हुए हैं खुबसूरती के लिए कि ताकि पूरा खुबसूरत लगे यह देखो यह पूरा टेबल्स और चेयर्स अच्छे से लगी हुए हैं जहां पर महमान और जो भी सादी में आई हुए हैं उनके खाने के लिए हैं सब टेबल्स चेयर्स लगी हुए हैं अभी सादी का प्रोग्राम स्टार्ट नहीं हुआ है इसलिए सब खाली पड़ी हुए है अभी पब्लिक आई नहीं है सादी में तो अभी कुछ देर में प्रोग्राम स्टार्ट हो जाएगा यह देखो यह पूरा एरिया बहुत बड़े में है पूरा चारी तरफ से टेंट लगाया गया है सोफे लगाया गया है मेहमानों के बैटने के लिए और सामने चेयर्स लगे भी हुए हैं और उपर लाइट्स भी लगी हैं जिसे की खुबसूरत लगे यह बच्चे भी अपना मजे ले रहे हैं देखो पूरा चारी तरफ से दिखा रहा है ना वीडियो यह देखो बहुत लंबे एरिये में हैं पूरा टिंट और बहुत ही खुबसूरत लग रहा है टिंट यह देखो यह सामने गली है जो की आने और जाने के लिए है बाहर निकलने के लिए है यह देखो यह पूरी गली है देखो बच्चे दोड़ के आ रहे हैं बहुत ही खुबसूरत है यह देखो पूरा टिंट यह गाओं की शादी है गाओं में ऐसी शादी होती है और यह सब पान मसाला का एरिया जहां पे पान का इंतिजाम है सिग्रेट पीने का इंतिजाम है गाओं में भी शादियां बहुत ही अच्छे तरीके से होती है बहुत ही खुबसूरत तरीके से सजाय हो जाय होते हैं देखो कितना खुबसूरत सजाय गया तो वीडियो को लास तक जरूर देखें तभी वीडियो को वीडियो समझ में आएगी तो चलो आगे लास तक वीडियो देखते हैं साथ में बने रहेगा चलो करें लास तक वीडियो के लीडियो को अभी वीडियो झाया चलो अभी जो मेमान लोग सादी में आए हैं उनके खाने का प्रोग्राम चल रहा है और ये खाने का प्रोग्राम रात नो दस बज़े तक चलता रहेगा फिर जब इनके खाने के बाद शादी ओवर हो जाएगी और अगर वीडियो पसंद आई है तो लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें दोस्तों के साथ सेयर करें फैमली के साथ सेयर करें दिखाएं की गाओं की शादी कैसे होती है तो ज्यादा से ज्यादा शेयर करें अगर वीडियो पसंद है तो लाइक करें अगर वीडियो में कुछ कमी है कुछ बताना चाहते है तो कमेंट में जरूर आकर बताएं क्योंकि वहाँ से समझ में आता है कि कैसी वीडियो बनी है कैसी नहीं बनी है तो कमेंट में जरूर हम लोगों को बताएं कि वीडियों कैसी बनी है और सबस्क्राइब जो नहीं किया है तो वो जरूर से सब्सक्राइब कर दे ये है शादी वाला घर, जो दूले का घर है उसको अच्छे तरीके से डिकोर किया गया है जिससे पता चल लाए कि यही है दूले का घहर तो चलो वीडियो को यही पर खतम करते हैं और आप लोग लाइक और शेयर जरूर से कर देना और सब्सक्राइब भी कर देना थैंक यू